नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल धुरुव क्रियेशन पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों भगवान विश्णुजी और धन की देवी माता लक्ष्मी की कृपा से 23 नवंबर 2000 तेईस को देव उठनी एकादशी के दिन बना दिव्य दुरलभ महाशुब संयोग अमृतर सिध्धी योग महालक्ष्मी योग बारह राशियों में से 6 राशियां होंगी करोड़ पती माला माल जी हाँ दोस्तों अब भगवान विश्णुजी और माता लक्ष्मी की कृपा से 12 राशियों में से 6 राशियां होंगी करोड़ पती माला माल जी हाँ दोस्तों अब भगवान विश्णुजी और माता लक्ष्मी की कृपा से 12 राशियों में से 6 राशि के दिन धन से माला माल होने वाले हैं ये छे राशियां करोडपती बनने वाली हैं इन राशिवालों को स्वयम विधाता भी नहीं रोक सकते अब करोडपती बनने से माला माल बनने से जी हां दोस्तों आपको बता दें हिंदु शास्त्रों के अनुसार हर वक्त का अपना की वर्षा होती है, सभी व्रतों में एकादशी व्रत का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है, हर वर्ष 24 एकादशियां होती है, कार्तिक माह के शुक्लपक्ष की एकादशी या घ्यारहवी दिन को देवुठनी एकादशी मनाई जाती है, इस बार 23 नवंबर गुरुवार को एकादशी पड़ रही है, इस दिन भगवान विष्णुजी की पूजा की जाती है और उन्हें समर्पित वरत रखा जाता है, इस वरत को करने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है और सभी मनो कामनाएं पूरी होती है, दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस दिन चतुरमास की समाप्ति के साथ ही सभी मांगलिक कार्य भी शुरू हो जाते हैं, ऐसे में आईए जानते हैं कि वर्ष 2023 में देवुठनी एकादशी का वरत कब किया जाएगा, साथ ही जानते हैं तुलसी विवाह की तिथी, दोस्तों आपको बता दें कि देवुठनी एकादशी को प्रबोधिनी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है, देवुठनी एकादशी के दिन ही चातुरमासिक की समाप्ति मानी जाती है, बतादें की कार्थिक मास के शुक्ल पक्ष एकादशी तिथी का प्रारंब, 22 नवंबर रात 11 बज कर 30 मिनट से होगा, वहीं इसका समापन 23 नवंबर रात 9 बज कर एक मिनट पर हो रहा है। ऐसे में देवुठनी, एकादशी, प्रबोधनी, एकादशी का व्रत 23 नवंबर गुरुवार के दिन किया जाएगा। माना जाता है कि इसी दिन से भगवान श्रीहारी शीर्ष सागर में विश्राम करने चले जाते हैं। इसलिए इस तिथी से सभी मांगलिक कार्य जैसे विवाह मुंडरन, जन्यू संसकार कारियों पर रोक लग जाती है। वहीं देव उठनी एकादशी तिथी पर जब भगवान विश्नु अपनी निद्रा से जाकते हैं, तब चातुरमा समाप्त मानी जाती है। और सभी मांगलिक कार्यों का भी शुभारंभ हो जाता है। साथ ही देव उठनी एकादशी एक अबूज मुहूर्त भी है। अर्थात इस दिन सभी मांगलिक और धार्मिक कार्य बिना मुहूर्त देखे शुरू किये जा सकते हैं। इसी शुभ मुहूर्त के चलते तुलसी विवाह 24 नवंबर 2023 शुक्रवार के दिन किया जाएगा। आप अपने घर पर शालिक ग्राम और तुलसी जी का विवाह कर सकते हैं। ऐसा करने से आपके घर में सुक सम्रिध्य आएगी। कार्थिक मास का बहुत महत्व है। इस मास में पढ़ने वाले सभी व्रत और त्योहारों का भी बड़ा महत्व है। तुलसी विवाह के लिए अभिजीत मुहूर्त 24 नवंबर 2023 शुकरवार की सुबह 11 बचकर 43 मिनट से लेकर दोपहर 12 बचकर 26 मिनट तक रहेगा। इन दोनों शुब मुहूर्त में भगवान शाली ग्राम और मार्ता तुलसी का विवाह रचाना बहुत शुब फल देगा। तो दोस्तों आपको हम बता दें कि इस दिन यानि एकादशी के दिन सरवार्थ सिद्ध योग, रविपुष्य योग, अम्रित सिद्ध योग, महालक्ष्मी योग का निर्मान हुआ है। जिसमें से बारह राशियों में से कुछ राशिवालों को धन लाभ प्राप्ति के योग बन रहे हैं। ये राशिवाले धन से माला माल होने वाले हैं। और अब करोड़ पती बनने से इन्हें कोई नहीं रोक सकता। इन राशिवालों को स्वयम विधाता भी नहीं रोक सकते। भगवान, विश्नु और माता लक्ष्मी की कृपा इन पर हो गई है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। वे भग्यशाली राशियां। कौन-कौन सी हैं दोस्तों। आजकल की दुनिया में मनुष्य के लिए पैसा बहुत ही जरूरी चीज हो गई है। बिना पैसे के मनुष्य कोई भी कार्य करने में समक्ष नहीं हो पाता है। यदी किसी जीवन में धन की कमी, कोई कमी ना हो, वो अपना जीवन सुख वैभव के साथ व्यतीत करना चाहता है। जिसके लिए वो दिन रात कड़ी महनत भी करता है। जिससे वो बहुत सारा धन अरजित कर सके। परंतु इतनी महनत करने के बावजूद भी मनुष्य को सफलता प्रा कि मनुष्य को महनत करने के साथ साथ उसकी किस्मत भी उसके साथ होनी चाहिए। क्योंकि यदि किस्मत साथ ना दे, तो मनुष्य को जीवन में सफलता नहीं मिल पाती। और यदि किस्मत साथ दे, तो मनुष्य अपनी कम महनत में ही अपनी इच्छा अनुसार सफलता प्रा प्रभाव देखने को मिलता है। आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी राशियों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिनकी सोई हुई किस्मत भगवान श्रीहरी विश्नु और माता लक्ष्मी के आशीरवात से चमकने वाली है और इन राशिवालों के जीवन के अच्छे दिनों की शुरुआत ह जी हां दोस्तों इन खुशनसीब और भागिशाली राशियों में से बात करे पहली राशि की तो पहली राशि है मकर राशी मकर राशी वालों को बता दें कि माता लक्ष्मी और भगवान विश्नु जी आपके ऊपर बहुत महर्बान हो रहे हैं और इनके आशीरवात से जोख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं भगवान विश्नु और माता लक्ष्मी की कृपा द्रिष्टी आपके ऊपर बनी रहेगी जिसकी वजह से ही आपको जो भी कार्य में आप सफलता प्राप्त करना चाहते हैं वे कार्य आपके लिए सफल होंगे सालों साल से आपके रुके हुए कार्य अब सफलता पूरवक पूरे होंगे अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वो पैसा भी आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है आप अपने सभी कर्जों से मुक्ति पाने में काम्याब भी रहेंगे आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होंगी समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा भगवान विश्णू और माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत बनी रहेगी व्यापार में अचानक धन लाब होगा और सुक शान्ती का वातावरण आपके घर में बना रहेगा साथ ही साथ मकर राशिवालों आपके ऊपर भगवान विश्णू और माता लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहेगी हालांकि इस राशि के लोग अपने उग्र स्वभाव पर थोड़ा संयम रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों इस लिस्ट में अगली राशि की बात करें तो अगली राशि है मेश राशी जी हाँ दोस्तों मेश राशी वालों को बता दें कि इस समय शुभ सहयोग से माता लक्ष्मी और भगवान विश्नु की कृपा से आपको अब लाभ दायक समय देखने को मिल सकता है आपके लिए इस समय लाभ दायक स्थितियां बनी हुई है आपके लिए धन लाभ के अच्छे योग बनते दिखाई दे रहे हैं आपको अपने भविश्य के लिए जो योजनाएं आपने बनाए रखी हैं वे योजनाएं सफल होंगी और उन पर अमल करने का समय भी आ गया है उन पर अमल करें सफलता आपके हाथ लगेगी साथ ही साथ अब आपको कई बड़े फायदे देखने को मिलेंगे व्यवसाय के नए रास्ते बनते नजर आएंगे जो व्यक्ति नौकरी पेशावाले हैं उनको पद में उननत्ति मिलेगी और उच्च अधिकारियों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा साथ ही साथ समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा में व्रिध्धी होगी साथ ही साथ संतान प्राप्ति के इच्छुक लोगों को संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा माता पिता का आशीरवाद आपको बड़ी उंचाईयों पर लेकर जाएगा इन राशिवालों को माता लक्ष्मी और भगवान विश्णुजी के आशीरवाद से समय आपके लिए अनुकूल है समय का भरपूर लाब हुठाएं दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राश्य है वो खुशनसीब और भाग्यशाली राश्य है कन्या राश्य कन्या राश्य वालों को बता दें भगवान विश्णुजी और महालक्ष्मी के आशीरवाद से अब इस समय खुशियों की सौगात लेकर आया है जी हाँ दोस्तों आपके लिए बहुत ही लाभधायक समय सिद्ध होगा दोस्तों परिवार में सुख शान्ती आएगी आप ये रुके हुए समस्त कारे अब समय पर पूरे हो जाएंगे जीवन साथी से प्रेम बढ़ेगा संतान पक्ष से कोई बड़ी खुश्खबरी मिलने से मन आपका बहुत प्रसन रहेगा भगवान विश्णू और माता लक्षमी की अपार कृपा द्रिष्टी आपके उपर बनी रहेगी जिसकी वजह से आपके घर परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा परिवार में कुछ नई चीजों का आगमन भी हो सकता है जिसकी वजह से आपके घर परिवार में सुक्षान्ती का वातावरण रहेगा साथ ही साथ जो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफा देखने को मिलेगा नौकरी पेशा लोगों को नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुश्खबरी प्राप्त हो सकती है भगवान विश्नु और महालक्ष्मी की कृपा से समय आपके लिए कन्या राशिवालों बहुत ही लाभ दायक रहने वाला है अब बात करते हैं अगली भाग्यशाली राशिकी तो वो है मीन राशि दोस्तों मीन राशिवालों को बता दे भगवान विश्नु और महालक्ष्मी अत्यंत महरबान है अत्यधिक कृपा आपके उपर बन रही है मीन राशिवालों भगवान श्री हरी विश्णू और महा लक्ष्मी का नाम लेकर कोई भी कार्य शुरू करेंगे या नया कोई बिजनिस शुरू करेंगे आपको उसमें अवर्ष्य ही बड़ी सफलता प्राप्त होगी साथ ही साथ आप समाजिक रूप से अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब होंगे साथ ही साथ छात्रों के लिए शिक्षा के क्षेत्र में प्रगति के योग बन रहे हैं परिवार का पूरा सहयोग मिलेगा दामपत्य जीवन सुखमय रहेगा जी हाँ दोस्तों कहना गलत नहीं होगा मीन राशिवालों अब आपको अभी सभी खुशियां प्राप्त होंगी जिसके आप हकदार हैं भगवान विश्नु और माता लक्षमी की कृपा से आपको अब अनेक प्रकार के लाब धन लाब और बड़ी बड़ी सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं दोस्तों अब बात करते हैं अगली खुश नसीब और भाग्यशाली राशी की तो वो है कुम्भ राशी कुम्भ राशी वाले लोगों को बता दें कि भगवान विश्णू और माता लक्ष्मी की कृपा से आपके लिए बहुत ही शुभ महा संयोग का निर्मान हो रहा है इन राशी के लोगों के कार्य और विचारों में एकाग्रता और शान्ती रहेगी आप लगातार सफलता की नई नई कीर्तिमान स्थापित करते हुए अपनी अलग पहचान बनाने में सफलता हासिल करेंगे आप अपने मेहनत से जो भी कार्य में लगे हुए हैं वे कार्य सफल होंगे तो दोस्तों आपको बता दें आपको धन लाभ प्राप्ती के भी योग बन रहे हैं व्यवसाय में भारी धन लाभ आपको प्राप्थ होगा। आप जल्द से जल्द कोई नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं जिससे अपने घर परिवार में खुशियां बनी रहेंगी। भगवान विश्नु और माता लक्ष्मी की कृपा से कुम्भ राश्यवालों। समय आपके व्यवार में खुशियां आएंगी। बात करें अगली खुश नसीब और भाग्यशाली राश्य की तो वो है तुला राशी। जी हां दोस्तों। तुला राशी वाले लोगों को बता दें। आपके उपर भगवान विश्नु और माता लक्ष्मी की अपार कृपा द्रिष् जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में पदोन्नती और तरक्की मिलेगी और साथ ही साथ वेतन वृद्धि के भी योग है। जो लोग विदेश में नौकरी करना चाहते हैं या विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको इस समय सफलता अवश्य ही प्र साथ ही साथ आपका प्रेम जीवन दाम पत्य जीवन वैवाहिक जीवन बहुत ही खुश्मय और आनंद पूर्वक रहने वाला है। जाने दें। दोस्तों में बात करते हैं। आए अवसर की तलाश है तो वो भी अवसर आपको प्राप्त होगा। जिसकी वजह से ही आपकी जो भी आप जो भी कार्य करेंगे वे सफल होते चले जाएंगे। आए के साधनों में व्रिद्य होगी। शीरवाद से इस समय आपके लिए अनुकूल है। आप लोगों को बता दें। आपके परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। साथ ही साथ कारोबार में व्रिद्य होगी। सामाजिक शेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी। अचानक से धन प्राप्ति आपको होने वाली है। जिससे आपकी आर्थिक स्थिती मजबूत होगी। दोस्तों में बात करते हैं अगली कुछ नसीब और भाग्यशाली राशिकी। तो वो है व्रिष्चिक। राशी। व्रिष्चिक राशी वाले लोगों को बता दें। भगवान विश्णू और महालक्ष्मी की कृपा से आपको कोई शुब संदेश मिलने के योग बन रहे हैं। आपके द्वारा की गई मेहनत का आपको अवश्य ही फाइदा प्राप्त होगा। आर्थिक स्थिती पहले से बहतर होगी। आपकी रुके हुए कार्य सफलता पूर्वक पूरे होंगे। दोस्तों के साथ मेल जोल पड़ेगा। साथ ही साथ इस राशिके व्यक्तियों को परिवार और जीवन साथी का पूरा सहयोग भी प्राप्त होने वाला है। आपकी मधुरवानी की वजह से आपकी सभी अठके हुए कार्य सफलता पूर्वक पूरे होंगे। भगवान विश्नु और माता लक्ष्मी की अपार कृपा आपके ऊपर बन रही है। जिसकी वजह से आपकी धन संबंधित सभी परिस्थितियां दूर होंगी। जो भी आपके रुके कार्य हैं वे अब सफलता पूर्वक पूरे होंगे। आशिक राशिवालों महा लक्ष्मी और भगवान लक्ष। भगवान विश्नु जी के आशीरवात से अब आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको अवश्य ही सफलता प्राप्त होगी। समय आपके लिए नुकूल है। प्राप्त होने वाली है जिससे इन राशिवालों का जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों भगवान विश्नु और माता लक्ष्मी का आशीरवात आपको प्राप्त हो। सक्ची दिल से कमेंट बॉक्स में जै महालक्ष्मी जै श्री विश्नु अवश्य लिखें। धन्यवाद।